नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही गुड लिविंग चैनल पे। और भाई जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में दिखाया कि मैं सीपी गई थी, वहाँ से बच्चों की तो शॉपिंग हो गई थी, लेकिन मेरी रह गई थी क्योंकि दोस्तों Diwali का त्यौहार इतना बड़ा त्यौहार है हम हिंदुओं का कि देखो खाना पीना तो होता ही रहता है, लेकिन नए नए कपड़े बनवाना भी शुभ माना जाता है। और बच्चे हों बड़े हों, इस त्यौहार पे सभी अच्छे अच्छे कपड़े लेते हैं। तो बच्चों का तो हो गया था मेरा काम, लेकिन अब मेरी साड़ियाँ रह गई थी जो कि मैं त्यौहार पे ज़रूर बनवाती हूँ। और बिल्कुल दोस्तों, वैसे मैं सारे साल अगर कुछ किसी की शादी वादी ना हो तो नहीं बनवाते, लेकिन भाई Diwali और bhai dooj ke liye मैं ज़रूर साड़ी बनवाती हूँ ताकि ये याद रहे कि इस त्यौहार पे हमने ये चीज़ ली थी। और मेरी जो पसंदीदा साड़ियाँ हैं वो हैं बनारसी साड़ियाँ। तो आ गई हूँ मैं शोरूम पे और मैंने भैया को बोल दिया है अपना पसंद का जो मुझे रंग लेना है। तो दो कलर मैंने इनको मेन बताए हैं कि मुझे गोल्डन और येलो चाहिए, तो वही ये दिखा रही है बनारसी में। और कह रहे हैं कि बनारसी में ना अब ये थोड़ा सा वर्क जो आया हुआ है ना तो वो अच्छा भी लगेगा और बिल्कुल यूनिक चीज़ आई है नई। और दूसरा भी बनारसी का कपड़ा वैसे ही मोटा होता है, तो देखो कपड़ा भी अच्छा मोटा है इसका और ऊपर से वर्क भी अच्छा है। तो बहुत सारी गोल्डन वैरायटी देखने के बाद मैंने एक ये छाटी है। और अब ये भैया दिखा रही हैं येलो के कुछ कलेक्शन अपने बनारसी में ही, तो आप भी देखते जाओ मेरे साथ। और बस Diwali पे आ, मतलब मेरा यही होता है कि आ, कम से कम एक दो साड़ियाँ तो अपनी ऐसी यूनिक सी होनी चाहिए, हैवी सी, जो कि सारे साल भर अगर हम ना भी खरीदें ना तो भी Diwali पे इसकी कसर पूरी कर दें और लगे भी कि हाँ हाँ त्योहार है, इतना बड़ा त्योहार है हमारा और कुछ ना कुछ हमने अपने लिए भी किया है। और खाना पीना ये चीज़ें तो देखो त्योहार पे होती होती हैं, लेकिन अगर अलग से भी हम कुछ अपनी नई चीज़ बनवाएं अच्छी वैरायटी की तो फिर हमें याद भी रहता है कि हमने Diwali पे ये चीज़ बनवाई थी और बिल्कुल हमारा फिर त्यौहार भी कंप्लीट हो जाता है। तो बस मुझे सुनने के साथ साथ आप साड़ियाँ भी देखते जाओ। ये देखो ये वाली मैंने पसंद की है, बहुत सारे भैया ने गोल्डन कलर दिखाए थे। तो बताऊँ वीडियो में ना आपको कलर इतना ज़्यादा एनहेंस होके नहीं दिख रहा होगा जितना कि यहाँ जो लाइटें लगी हुई है ना उनसे ये कलर निकल के आ रही हैं। तो कैमरे में ना इतना अच्छा नहीं पता लग रहा, लेकिन वैसे रियल में ना ये साड़ी बहुत खूबसूरत है। और अभी भैया कह रही हैं जब आपको मैं वियर करके दिखाऊंगा ना ये तो आपको और भी सुंदर लगेंगी। तो ये मैंने निकलवा दी है गोल्डन अलग। अब मैं येलो पसंद कर रही हूँ, तो येलो में देखती जा रही हूँ कौन सी मुझे लेनी चाहिए। येलो में भी इनके पास बहुत सारे कलर वेरिएशन है, जैसे मस्टर्ड हो गया, हल्दी वाला हो गया, या थोड़ा सा टैन शेड हो गया, तो इस तरह से ये है। और ये भैया कुछ कांजीवरम दिखा रहे हैं, ये भी आप देख लो। तो भैया मुझे इतनी कोई ख़ास नहीं लगी जितनी कि मुझे वो वाली गोल्डन वाली लगी थी, वो मैंने अलग निकलवाई दी है। और एक दो मैंने येलो निकलवाई है तो वो अभी मैं लगा लगा के भैया कह रही हैं दिखा दूँगा, तो जो आपको ठीक लगे फिर आप बता देना। और फालतू देखने का फिर देखो कोई मतलब ही नहीं है, जब मैं एक टारगेट सेट करके आई हूँ। और मेरा हमेशा दोस्तों दिमाग में हमेशा ये रहता है, मैं कभी कंफ्यूज नहीं होती साड़ियों की दुकान पे जाके कि ये लूँ या ये लूँ। मेरा पहले से ही सेट होता है घर से ही कि मैंने कौन सा कलर लेना है, अपने वार्डरोब में देख के जाती हूँ मैं कि कौन सा कलर मुझे और चाहिए या कौन सा कलर अब इस टाइम है फैशन में। तो ये कोई और देख रहा है, मैंने नहीं लेनी खैर ये ये कोई और किसी ने शॉपिंग करनी होगी वो देख उसने लेनी होगी। तो ये भी देख लो, अच्छी लग रही है ये भी, ये जो खोल खोल के दिखा रहे हैं उनको। तो मेरी अभी और आने लग रही है, अभी दिखाती हूँ आपको। तो भाई कोई भी त्योहार हो और औरतें साड़ियाँ ना खरीदें ऐसा हो नहीं सकता। और वैसे मैं इतना ज़्यादा कोई शॉपिंग नहीं करती दोस्तों, लेकिन Diwali पे तो मैं ज़रूर लेती हूँ। तो ये देखो, ये अब ये वाली नई लेके आई है, ये बनारसी में है और इस पे हल्का सा वर्क है ये। ये देखो, ये इस तरह से लगेगा कि दिन में भी आप वियर करोगे ना तो भी सुंदर लगेगी और रात में जो वर्क है ना ये भी ग्लिटर करेगा। क्योंकि दोस्तों बनारसी की ऐसी खूबसूरती होती है साड़ियों की कि वो आप दिन में पहनो, शाम को पहनो और किसी भी एज ग्रुप का बंदा पहन लो, वो अच्छी ही लगती है। और दोस्तों ये चीज़ें कोई रोज़ रोज़ नहीं ली जाती, एवरलास्टिंग होती हैं। अगर आपने बनारसी एक साड़ी ले ली है तो हमेशा ही आपकी चलेगी। और सबसे बड़ी बात, अगर आप आ, कभी भी इसको पहनोगे तब भी ये खूबसूरत ही लगेंगी। तो इनका कभी ना फैशन जाता और ना ही कभी एज के साथ ये नहीं होती कि आपकी एज बड़ी है छोटी है तो आपने इस तरह की पहन रखी है। ये हर एज ग्रुप के साथ अच्छी जाती हैं। तो दो तो भाई मैंने देखो ये निकलवा ली है, एक तो ये गोल्डन वाली है, या मुझे बताना कमेंट करके कैसी लग रही है आपको भी। और अच्छा हैवी कपड़ा है इसका, तो अब जैसे सर्दियाँ आ रही है ना कि किसी फंक्शन में भी जाना होगा तो भी ये मतलब ठंडी लगेगी इसमें, अच्छा मोटा कपड़ा है। और ये भाई कुछ येलो की मैंने कलेक्शन निकलवाई है, वो अभी मैं एक बार टच कर करके मिरर में देख लूंगी कौन सी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। ये देखो, ये भी अच्छी लग रही है, ये इसमें ना मल्टी कलर्ड बूटी है बनारसी पे, ये भी देखो सुंदर लग रही है। बनारसी मुझे वैसे ही बहुत अच्छी लगती है। ये देखो एक पे इस तरह का वर्क है, ये देखो थोड़ी सी कॉस्टली जरूर आती है, लेकिन ये है कि आपके पास हमेशा के लिए रहती हैं फिर ये, और रोज रोज तो भाई ये चीजें ली नहीं जाती, तो एक बारी अच्छे से कोई चीज ले ली फिर वो हमेशा के लिए रहती है। और जैसे एज भी बढ़ती जाएगी तो भी इसका तो ऐसा नहीं है कुछ कि आप एज के अनुसार नहीं पहन सकते, इसको तो कोई पहनो सब सुंदर लगते हैं और बड़ी क्लासिक लुक आती है दोस्तों बनारसी के साथ। तो मेरी हमेशा से पसंद होती है बनारसी, और वर्क वगैरह वाली तो वैसे ही बहुत सारी रखी होती है हमारे पास। लेकिन बनारसी का कलेक्शन इकट्ठा करने का मुझे बहुत शौक है, अलग अलग रंगों की।
ये देखो, एक ये दिखाई थी इसने और एक गोल्डन तो मेरी देखो हो ही गई है साइड में जो मैंने आपको पहले दिखाई है। तो अब भैया कह रहे हैं कि एक बार आप ना थोड़ा सा मैं आपको लगा लगा के दिखा देता हूँ, थोड़ा सा आपको भी समझ में आ जाएगा, इसे रखने से समझ में नहीं आएँगी ये। एक बार आप लगा के देखोगे ना तब अच्छी लगेंगी। भी गोल्डन का तो मुझे यही पीस पसंद आया है तो इसको तो मैं लगा के देख ही लूँगी। खैर येलो के तीन चार पीस मैंने निकलवाए हैं, उनको भी मैं देख लेती हूँ। और ये है भी इसका ब्लाउज। तो आप बताना मुझे कमेंट करके आपको मेरी पसंद कैसी लगी। और ये किसी और को दिखा रहे हैं भैया, ये देखो ये भी अच्छी लग रही है ना, किसी ने लेनी होगी अपनी शादी वगैरह के लिए। तो ये मेरी कलेक्शन है येलो और गोल्डन वाली जो मैंने इनको कलर बताए थे। तो अभी मैं आपको टच कर करके भी दिखाऊँगी कि मैंने कौन कौन सी ली है। हल्का सा भैया टचअप कर देंगे तो उससे ना थोड़ा सा मिरर में समझ में आ जाएगा कि पहनने के बाद इसकी ये लुक आएगी। तो ये है भैया जो मुझे दिखा रहे हैं और जो मैं पसंद बता रही हूँ उसमें मेरी हेल्प कर रहे हैं साड़ियों को लाने में। ये देखो आप, तो ये मेरी साड़ियाँ कुछ हो गई हैं रेडी, जो भैया कह रहे हैं कि एक बार आप पहन के देख लो। तो जिस जिसको बनारसी पसंद है ना भी वो बता देना। और एंड में मैंने एक तो ये साड़ी ले ली है भाई, मैंने इसको पहन के भी देखा था, बहुत खूबसूरत लग रही थी, लेकिन मैं इसका फोटो लेना भूल गई। और ये जो येलो की मैंने निकलवाई थी, इसमें से मैंने एक दो जो पहन पहन के देखी, उसका भी आप देख लो लुक कैसे आया है। तो हल्का सा ना ये लुक बना के दिखा देते हैं, ब्लाउज पीस का भी साइड में लगा के और साड़ी सी पहना के, ताकि ये पता लग जाए कि आप कैसे लग रहे हो पहनने के बाद। तो आप बताना कि जो मैंने कलेक्शन ली है वो कैसी लग रही है। और एंड में भाई मैंने ये वाला येलो कलर लिया है, इसमें मुझे थोड़ी ज़्यादा क्लासिक लुक लगी, क्योंकि कॉम्बिनेशन जो मजेंडा का और ब्लैक का था ना वो तो थोड़ा सा कॉमन है, लेकिन ये एवरलास्टिंग है, एक बार ले ली तो ले ली। और इसमें लुक भी बड़ा अच्छा आ रहा था। और इतनी सारी सारी साड़ियाँ <laughs> निकलवाने के बाद भाई मैंने दो बनारसी साड़ियाँ अपनी भैया दूज के लिए और Diwali के लिए ले ली हैं। तो बस thank you very much.